दोस्तों IPL 2023 में आज रॉयल चैलेंजर्स बेंगलोर बनाम सनराइजर्स हैदराबाद के बीच पैंसठवां मैच खेला गया और इस मैच के बाद पॉइंट्स टेबल में कई बड़े उलटफेर देखने को मिल रहे हैं, जहां रॉयल चैलेंजर्स बेंगलोर ने सनराइजर्स हैदराबाद को हराकर पॉइंट्स टेबल में टॉप फोर में जगह बना ली है। तो इस सनराइजर्स हैदराबाद पॉइंट्स टेबल में सबसे आखिरी नंबर के साथ साथ ऑफिशियली प्ले ऑफ से बाहर हो चुकी है। तो ऐसे में पॉइंट्स टेबल में कौन सी टीम किस नंबर पर है और किस टीम के पास टोटल कितने पॉइंट्स है और यहां से किस टीम को अब प्ले ऑफ में क्वालिफाई करने के लिए कितने मैच और जीतने होंगे, वहीं ऑरेंज कैप और पर्पल कैप होल्डर कौन कौन से प्लेयर्स के पास है, मैं इस वीडियो में आपको बताने वाला हूं। तो दोस्तों वीडियो रहने वाली है काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट, वीडियो में अंत तक बने रहना और अगर आप इस चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबा देना होगा। तो दोस्तों आईपीएल से जुड़ी हर छोटी बड़ी नई अपडेट सबसे पहले पाने के लिए आप हमारा Telegram चैनल ज्वाइन कर सकते हैं। तो आइए चलो वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो दोस्तों पॉइंट्स टेबल में सबसे आखिरी यानी दसवें नंबर पर है आज का मैच हारने वाली टीम सनराइजर्स हैदराबाद। सनराइजर्स हैदराबाद को आज के मैच में रॉयल चैलेंजर्स बेंगलोर ने हरा दिया, जहां सनराइजर्स हैदराबाद जो अब तक टोटल तेरह मैच खेली है और इन तेरह मैचों में से नौ मैच में हार का सामना करना पड़ा, जबकि सनराइजर्स हैदराबाद ने चार मैच में जीत हासिल की है, जहां इस टीम के पास टोटल आठ पॉइंट है। तो इन सनराइजर्स हैदराबाद का जो नेट रन रेट है माइनस में काफी ज्यादा खराब है। अभी इस टीम को एक मैच और खेलने, अगर उस मैच में ये टीम जीतती भी है तो भी ये टीम प्ले ऑफ में क्वालिफाई नहीं कर पाएगी। सनराइजर्स हैदराबाद जो है ऑफिशियली प्ले ऑफ से बाहर हो चुकी है। वहीं पॉइंट्स टेबल में जो टीम नौवें नंबर पर है वो है दिल्ली कैपिटल। दिल्ली कैपिटल जो अब तक टोटल तेरह मैच खेली है और इन तेरह मैचों में से आठ मैच में हार का सामना करना पड़ा है, जबकि दिल्ली कैपिटल ने पांच मैच में जीत हासिल की है, जहां इस टीम के पास टोटल दस पॉइंट है। तो दिल्ली कैपिटल का जो नेट रन रेट है minus zero point five seven two है। अभी एक मैच और इस टीम को खेलने, अगर दिल्ली कैपिटल अपने आखिरी मैच में जीतती भी है तो भी ये टीम प्ले ऑफ में क्वालिफाई नहीं कर पाएगी। दिल्ली कैपिटल जो है ऑफिशियली प्ले ऑफ से बाहर हो गई है। वहीं दिल्ली कैपिटल जो अपना अगला मैच खेलने वाली है वो चेन्नई सुपर किंग के खिलाफ बीस मई को खेलने वाली है। पॉइंट्स टेबल में आठवें नंबर पर है पंजाब किंग। पंजाब किंग जो अब तक टोटल तेरह मैच खेली है और इन तेरह मैचों में से सात मैच में हार का सामना करना पड़ा है, जबकि पंजाब किंग ने छह मैच में जीत हासिल की है, जहां इस टीम के पास टोटल बारह पॉइंट है। तो वहीं पंजाब किंग का जो नेट रन रेट है minus zero point three zero eight है। अभी इस टीम को एक मैच और खेलने और अगर इस टीम को उस मैच में जीत मिल भी जाती है तो भी ये टीम प्ले ऑफ में क्वालिफाई नहीं कर पाएगी। पंजाब किंग जो है ऑफिशियली प्ले से बाहर हो चुकी है। वहीं पंजाब किंग जो अपना अगला मैच खेलने वाली है उन्नीस मई को राजस्थान रॉयल्स के खिलाफ खेलने वाली है। पॉइंट्स टेबल में सातवें नंबर पर है Kolkata Knight Riders. Kolkata Knight Riders जो अब तक टोटल तेरह मैच खेली है और इन तेरह मैचों में से इस टीम को सात मैच में हार का सामना करना पड़ा है, जबकि कोलकाता नाइट राइडर्स ने छह मैच में जीत हासिल की है। जहां इस टीम के पास टोटल बारह पॉइंट है तो इन कोलकाता नाइट राइडर्स का जो नेट रन रेट है minus zero point two five six है, जो कि काफी खराब है। अभी इस टीम को एक मैच और खेलने और अगर इस टीम को उस मैच में जीत मिलती भी है तो भी इस टीम को प्ले ऑफ में क्वालिफाई करना बेहद मुश्किल है और ये टीम जो है लगभग प्ले ऑफ से बाहर हो चुकी है। वहीं इस टीम का अगला मुकाबला लखनऊ सुपर जायंट्स के खिलाफ बीस मई को खेला जाने वाला है। पॉइंट्स टेबल में छठे नंबर पर है राजस्थान रॉयल्स। राजस्थान रॉयल्स जो अब तक टोटल तेरह मैच खेली है और इन तेरह मैचों में से सात मैच में हार का सामना करना पड़ा है, जबकि राजस्थान रॉयल्स ने छह मैच में जीत हासिल की है। जहां इस टीम के पास टोटल अब बारह पॉइंट है तो इन राजस्थान रॉयल्स का जो नेट रन रेट है plus zero point one four zero, जो कि थोड़ा बेहतर है। अभी इस टीम को एक मैच और खेलने और अगर उस मैच में इस टीम को जीत मिलती है तो भी इस टीम को बाकी टीमों पर डिपेंड रहना होगा प्ले ऑफ में क्वालिफाई करने के लिए। वैसे ये टीम भी लगभग प्ले ऑफ से बाहर हो चुकी है। राजस्थान रॉयल्स का जो अगला मुकाबला होने वाला है वो पंजाब किंग के खिलाफ उन्नीस मई को खेला जाने वाला है। इस टेबल में पांचवें नंबर पर है मुंबई इंडियंस। मुंबई इंडियंस जो अब तक टोटल तेरह मैच खेली है और इन तेरह मैचों में से इस टीम को छह मैच में हार का सामना करना पड़ा है, जबकि मुंबई इंडियंस ने सात मैच में जीत हासिल की है। जहां इस टीम के पास टोटल चौदह पॉइंट है तो ये मुंबई इंडियंस का जो नेट रन रेट है minus zero point one two eight है, जो कि बेहद खराब है। अभी इस टीम को एक मैच और खेलें और उस मैच में इस टीम को जीतना बेहद जरूरी है प्ले ऑफ में क्वालिफाई करने के लिए। अगर मुंबई इंडियंस अपने आखिरी मैच में जीत दर्ज कर लेती है तो ये टीम जो है ऑफिशियली प्ले ऑफ में क्वालिफाई कर लेगी। मुंबई इंडियंस का अगला मैच जो है सनराइजर्स हैदराबाद के खिलाफ इक्कीस मई को खेला जाने वाला है। वहीं पॉइंट्स टेबल में चौथे नंबर पर पहुंच चुकी है आज का मैच जीतने वाली team Royal Challengers Bangalore. Royal Challengers Bangalore ने आज के मैच में सनराइजर्स हैदराबाद को हराकर पॉइंट्स टेबल में चौथे नंबर पर जगह बना ली है। इस टीम ने अब तक टोटल तेरह मैच खेला और इन तेरह मैचों में से छह मैच में हार का सामना करना पड़ा इस टीम को, जबकि रॉयल चैलेंजर बेंगलोर ने सात मैच में जीत हासिल की है। जहां इस टीम के पास टोटल चौदह पॉइंट है तो ही रॉयल चैलेंजर बेंगलोर का जो नेट रन रेट है प्लस में काफी बेहतर है। अभी इस टीम को एक मैच और खेलने बाकी है, अगर उस मैच में इस टीम को जीत मिलती है तो ये टीम जो है ऑफिशियली प्ले ऑफ में क्वालिफाई कर लेगी। वहीं रॉयल चैलेंजर्स बेंगलोर का अगला मुकाबला होने वाला है वो इक्कीस मई को गुजरात टाइटन के खिलाफ खेला जाने वाला है और ये मैच रॉयल चैलेंजर्स बेंगलोर के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंस रहने वाला है। वहीं पॉइंट्स टेबल में तीसरे नंबर पर है Lucknow super giant. Lucknow super giant ने अब तक टोटल तेरह मैच खेला है और इन तेरह मैचों में से इस टीम को पांच मैच में हार का सामना करना पड़ा है, जबकि लखनऊ सुपर जायंट ने सात मैच में जीत हासिल की है। तो वहीं एक मैच जो है इस टीम का रद्द हुआ था, जहां लखनऊ सुपर जायंट के पास टोटल पंद्रह पॉइंट है। तो वहीं इस टीम का जो नेट रन रेट है plus zero point three zero four है, जो कि काफी ज्यादा अच्छा है। अभी एक मैच और इस टीम को खेलने हैं, अगर उस मैच में इस टीम को जीत मिलती है तो ये टीम जो है ऑफिशियली प्लेऑफ में क्वालिफाई कर लेगी। लखनऊ सुपर जायंट के लिए आने वाला वो मैच बहुत ही इंपॉर्टेंट रहने वाला है। अब ये टीम जो अपना अगला मैच खेलने वाली है वो कोलकाता नाइट राइडर्स के खिलाफ बीस मई को खेलने वाली है। पॉइंट्स टेबल में जो टीम दूसरे नंबर पर है वो है Chennai super king. Chennai super king जो अब तक टोटल तेरह मैच खेली है और इन तेरह मैचों में से इस टीम को पांच मैच में हार का सामना करना पड़ा है, जबकि चेन्नई सुपर किंग ने सात मैच में जीत हासिल की है। वहीं एक मैच जो है बारिश के चलते इस टीम का रद्द हुआ था, जहां इस टीम के पास टोटल पंद्रह पॉइंट है। तो वहीं चेन्नई सुपर किंग का जो नेट रन रेट है plus zero point three eight one है, जो कि काफी ज्यादा अच्छा है। अभी एक मैच और इस टीम को खेलना है और उस मैच में इस टीम को जीतना बेहद जरूरी है प्लेऑफ में क्वालिफाई करने के लिए। अगर चेन्नई सुपर किंग अपना आखिरी मैच जीती है तो ये टीम जो है पॉइंट्स टेबल में दूसरे नंबर पर फिनिश कर सकती है। वहीं ये टीम अपना अगला मैच जो है दिल्ली कैपिटल के खिलाफ बीस मई को खेलने वाली है। पॉइंट्स टेबल में पहले नंबर पर बनी हुई है गुजरात टाइटन। गुजरात टाइटन जो अब तक टोटल तेरह मैच खेली है और इन तेरह मैचों में से इस टीम को चार मैच में हार का सामना करना पड़ा है, जबकि गुजरात टाइटन ने नौ मैच में जीत दर्ज करके ऑफिशियली प्लेऑफ में क्वालिफाई कर लिए, जहां इस टीम के पास टोटल अठारह पॉइंट है, जो कि सभी टीमों से सबसे ज्यादा पॉइंट इस टीम के पास है। तो वहीं गुजरात टाइटन का जो नेट रन रेट है plus zero point eight three five, जो कि सभी टीमों से सबसे बेहतरीन नेट रन रेट इस टीम का है और ये टीम जो है ऑफिशियली प्लेऑफ में जगह पक्की कर ली है। अब इस टीम को एक मैच और खेलना है और उस मैच में ये टीम जीतती हुई तो भी ये टीम ऑफिशियली प्लेऑफ में क्वालिफाई करने के साथ साथ पॉइंट्स टेबल में पहले नंबर पर ही फिनिश करने वाली है। और इस टीम का अगला मुकाबला जो होने वाला है रॉयल चैलेंजर बेंगलोर के खिलाफ इक्कीस मई को खेला जाने वाला है। तो दोस्तों ये रहा आईपीएल 2023 का नया पॉइंट्स टेबल, जो कि पैंसठवें मैच रॉयल चैलेंजर बेंगलोर बनाम सनराइजर्स हैदराबाद के बाद के सभी टीमों ने जो अब तक तेरह तेरह मैच खेली हैं। और अब हम बात कर लेते हैं ऑरेंज कैप और पर्पल कैप की। तो ऑरेंज कैप अपने नाम किए हुए हैं फैफ डुप्लेसी, जो अब तक सबसे ज्यादा रन बनाकर ऑरेंज कैप की रेस में पहले नंबर पर है और इनके पास ही ऑरेंज कैप है। तो ये पर्पल कैप जिस खिलाड़ी के पास वो है राशिद खान, जो अब तक तेईस विकेट ले चुके हैं। राशिद खान और मोहम्मद शमी ये दोनों ही खिलाड़ियों ने अब तक तेईस तेईस विकेट लेकर पर्पल कैप की रेस में पहले नंबर पर है।
तो
दोस्तों आपको क्या लगता है कौन सी और टॉप फोर टीमें रहेंगी जो प्ले ऑफ में क्वालिफाई कर पाएंगे? क्या Gujarat Titans, Royal Challengers Bangalore, Lucknow Super Giants और मुंबई इंडियंस रहेगी या फिर चेन्नई सुपर किंग प्ले ऑफ में क्वालिफाई करेगी? कमेंट करके जरूर बताएं। तो दोस्तों इस वीडियो में बस इतना ही। अगर आप वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबा देना। Thank you so much guys for watching this video.